नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है आपका आपके अपने YouTube चैनल अन्वित शिक्षा पर। दोस्तों, आज हम करने वाले हैं क्लास इलेवेंथ का टर्म टू अंतराल बुक का पहला चैप्टर आवारा मसीहा, जो कि विष्णु प्रभाकर जी द्वारा रचित है। दोस्तों, मैं इसमें आपको पूरी कहानी पढ़कर बिल्कुल नहीं सुनाने वाली हूँ, क्योंकि पूरी कहानी पढ़ने के लिए आपके पास आपकी पुस्तक है, आपकी किताब है। इस वीडियो में मैं आपको आवारा मसीहा पार्ट की सिर्फ समरी बताऊंगी, शॉर्ट में बताऊंगी, और साथ ही जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस पार्ट में बन रहे हैं, जो आपके लिए आने वाले एग्जाम्स की दृष्टि से महत्वपूर्ण है, हम उन पर चर्चा करेंगे। तो चलिए हम जल्दी से इसे कर लेते हैं। सबसे पहला ही क्वेश्चन दोस्तों इसमें आपका बन रहा है कि इसकी विधा क्या है। मैं हमेशा कहती हूँ कि आप कोई भी पाठ पढ़ें तो उस पाठ की, चाहे वो काव्य खंड का हो या वो गद्य खंड का, आप लेखक का नाम ज़रूर याद करें, उस पाठ की विधा को ज़रूर ध्यान में रखें, भाषा को ज़रूर ध्यान में रखें। तो इस पाठ के लेखक हैं विष्णु प्रभाकर जी और इस पाठ की विधा जो है वो है आपकी जीवनी, राइट। और इसके अलावा ये पाठ हमें क्या संदेश देता है, मैं ये भी आपको बता देती हूँ शुरू करने से पहले। इस कहानी के माध्यम से हमें ये संदेश दिया गया है कि ज़रूरी नहीं कि जीवन में हम हर बार अच्छा ही काम करें, ठीक है। ये ज़रूरी नहीं कि हम अपने जीवन भर, पूरे जीवन में अच्छा काम करते रहें, लेकिन जब भी हमें मौका मिले तो हमें अपनी प्रतिभा को दिखाना चाहिए और उस अवसर का, उस मौके का सही उपयोग करना चाहिए। ये कहानी आपको ये संदेश देती है, इसमें आप यही पढ़ेंगे, यही बताया गया है कि ज़रूरी नहीं है कि आप हमेशा अच्छा करें, लेकिन जब भी आपको मौका मिले तो आप जितना अच्छा कर सकते हैं वो ज़रूर करें। तो इसी पहली स्लाइड में ही आपके दो क्वेश्चन बन रहे हैं। ये आवारा मसीहा किसके द्वारा रचित है? विष्णु प्रभाकर जी द्वारा रचित। और इस पाठ की विधा क्या है? ये जीवनी है। आगे हम पढ़ेंगे कि जीवनी किसकी है। तो अगली स्लाइड पे मूव ऑन करेंगे। आवारा मसीहा पाठ का सार, राइट। आवारा मसीहा किसके द्वारा रचित है? पहला क्वेश्चन विष्णु प्रभाकर जी द्वारा रचित है और ये जीवनी विधा में है, तो जीवनी किसकी है? शरत चंद्र की, ठीक है। यानी कि विष्णु प्रभाकर जी ने लिखी है और ये शरत चंद्र जी की जीवनी है, ठीक है। अगला क्वेश्चन बन रहा है, विष्णु प्रभाकर जी को इसके लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। और एक और क्वेश्चन आपके लिए आ रहा है, यह पाठ आवारा मसीहा के प्रथम पर्व दिशाहारा का अंश है, राइट। और इसमें क्या दिया हुआ है? इसमें लेखक ने शरत चंद्र के बचपन से किशोरावस्था तक के जीवन के विविध पहलुओं को वर्णित किया है। तो इसी स्लाइड में आपके तीन क्वेश्चन बनते हैं, मैं बता देती हूँ शॉर्ट में जल्दी से। सबसे पहला क्वेश्चन, आवारा मसीहा किसने लिखी? विष्णु प्रभाकर जी ने। इसकी विधा क्या है? जीवनी। और जीवनी किसकी है? शरत चंद्र जी की। शरत चंद्र जो है वो बेटे हिंदी में बहुत ही एक महनीय लेखक हैं, महनीय नाम है। तो विष्णु प्रभाकर जी ने अपनी अपनी कहानी, अपने पाठ आवारा मसीहा में शरत चंद्र जी की जीवनी लिखी है और ये इतनी अच्छी लिखी उन्होंने कि इसके लिए उन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार से सम्मानित किया गया।
किताब में जो लिया गया है वो उसका एक अंश लिया गया है और वो कौन सा अंश है? वो दिशाहारा पर्व का अंश है। ये भी आपका एक क्वेश्चन बनता है कि आपका पाठ जो है आवारा मसीहा, वो आवारा मसीहा के कौन से पर्व का अंश है या कौन सी कौन सी कहानी या कौन से खंड का अंश लिया गया है? तो ये लिया गया है दिशाहारा का। ठीक है, यानी कि जो आवारा मसीहा में उन्होंने कई सारे खंड बनाए होंगे, कई सारे पर्व लिखे होंगे, उसमें से दिशाहारा का अंश ये लिया गया है। ठीक है, और इस पार्ट में जो हमारा आवारा मसीहा है उसमें इन्होंने क्या वर्णन किया है? शरद चंद्र के बचपन से लेकर किशोरावस्था तक के जीवन में क्या घटित हुआ, यानी कि उनके बचपन से उनकी किशोरावस्था तक उनका जीवन किस तरह का रहा, वो सब उन्होंने बताया है। अगली स्लाइड पर चलेंगे। अब चलते हैं चैप्टर के मेन मेन पॉइंट्स की तरफ कि आपके चैप्टर में क्या है। शरद के पिता यायावर प्रवृत्ति यानी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। घुमक्कड़ यानी एक स्थान से दूसरे स्थान पर घूमने वाला। ये भी एक सिंपल दो नंबर का क्वेश्चन बन सकता है कि शरद के पिता किस प्रवृत्ति के थे, तो वो यायावर प्रवृत्ति यानी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। कभी भी एक जगह पर बंद कर नहीं रहे, उन्होंने कई नौकरियां की और छोड़ी। ठीक है, और जो उनके पिता थे उनको कहानी, नाटक, उपन्यास लिखने का बड़ा शौक था, लेकिन वो किसी की शिल्पी, उनका शिल्पी मन किसी की दास्ता को स्वीकार नहीं कर पाता था। यानी कि वो लिखना तो शुरू करते थे लेकिन किसी के अंडर काम नहीं कर पाते थे, किसी के नीचे काम नहीं कर पाते थे। ठीक है, इसलिए उनकी जो रचनाएं थी वो पूर्ण नहीं हो पा रही थी। जब पारिवारिक भरण पोषण असंभव हो गया तब शरद के पिता अपने शरद की सॉरी शरद की माता सपरिवार अपने पिता के घर आ गई। ठीक है, तो इसमें एक एक क्वेश्चन ये बन रहा है कि शरद की जो माता थी, शरद कौन, जिसकी जीवनी विष्णु प्रभाकर जी ने लिखी है, कि शरद की जो माता थी वो अपने घर क्यों आ गई थी? क्योंकि हम जानते हैं कि शादी के बाद स्त्रियां जो है वो अपने पति के घर रहती हैं, लेकिन शरद की माता वापस अपने पिता के घर आ गई थी। क्यों आ गई थी? क्योंकि शरद के पिता जो है वो कहानी, नाटक, उपन्यास लिखना तो शुरू करते थे, लेकिन वो किसी के अंडर काम नहीं कर पाते थे, यानी कि वो किसी की दास्तां स्वीकार नहीं कर पाते थे, उन्हें किसी का बॉस बनना स्वीकार नहीं था। तो इसलिए वो किसी के अंडर काम ना कर पाने के कारण अपनी रचनाएं पूरी नहीं कर पाते थे, जिसकी वजह से उन्हें पैसे नहीं मिल पाते थे और परिवार का जो भरण पोषण है वो असंभव हो गया था। तो जब परिवार में गरीबी आने लगी, परिवार का भरण पोषण असंभव हो गया, तो शरद की जो माता थी उन्होंने क्या किया, वो अपने सपरिवार यानी अपने पति, अपने बेटे शरद के साथ अपने पिता के घर आ गई। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। उसके बाद अपने पिता के घर आने के बाद शरद की माता ने शरद को भागलपुर विद्यालय में एडमिट करा दिया, यानी कि उनका एडमिशन करा दिया भागलपुर विद्यालय में। ये भी एक दो नंबर का क्वेश्चन बनता है कि कौन से विद्यालय में एडमिशन कराया गया या कौन से विद्यालय में दाखिला दिलाया गया, भागलपुर विद्यालय में। अब ये बेटे चार पॉइंट्स हैं साथियों, ये चार पॉइंट्स हैं कि भागलपुर विद्यालय में शरद ने क्या सीखा, क्या पढ़ा।
तो उन्होंने पढ़ा सीता वनवास के बारे में, चारूपीठ के बारे में, सद्भाव और सदगुरु के बारे में और प्रकांड व्याकरण इत्यादि पढ़ाया जाता था। ठीक है, ये आपके चार पॉइंट्स हैं कि भागलपुर विद्यालय में जहाँ शरद ने अपनी पढ़ाई पूरी की वहाँ क्या पढ़ाया जाता था, क्या क्या पढ़ाया गया उनको। सीता वनवास पढ़ाया गया, चारूपीठ, सद्भाव और प्रकांड व्याकरण आदि पढ़ाया जाता था। ठीक है, और क्या क्या होता था उस स्कूल में? प्रतिदिन पंडित जी के सामने परीक्षा देनी होती थी और विफल होने पर यानी फेल होने पर दंड भोगना पड़ता था। ठीक है, तब लेखक को लगता था कि साहित्य का उद्देश्य केवल मनुष्य को दुख पहुंचाना ही है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपका बन रहा है और आगे भी आएगा कि शरद को क्यों लगता था कि साहित्य का उद्देश्य केवल मनुष्य को दुख पहुंचाना है। क्यों लगता था उसे? क्योंकि कुछ भागलपुर विद्यालय में कुछ भी ऐसा नहीं पढ़ाया जा रहा था और प्रतिदिन परीक्षा देनी पड़ती थी और अगर आप फेल हो जाते थे तो आपको दंड भी दिया जाता था। इससे शरद का जो मन था वो दुखी था और उसे लगता था कि साहित्य केवल मनुष्य को दुख पहुंचाता है। ठीक है, तो नाना के घर में शरद का पालन पोषण अनुशासित रीति और नियमों के अनुसार होने लगा। तो जो नाना का घर था वो बहुत ज़्यादा अनुशासित था, तो शरद का भी पालन पोषण नाना के घर में अनुशासन और नियमों के अनुसार होने लगा। ये हम पढ़ रहे हैं शरद चंद्र जी की जीवनी, यानी कि शरद चंद्र जी का बचपन कैसा था। अब आगे अगली स्लाइड में हम क्या पढ़ेंगे, निषिद्ध कार्यों को करने में उन्हें बड़ा आनंद आता था। ये भी आपका एक क्वेश्चन बनेगा कि निषिद्ध कार्यों को करने में शरद ने शरद ऐसे कौन से निषिद्ध कार्य करता था नाना के घर पे। ठीक है, निषिद्ध यानी जिनको मना किया जाता है। तो शरद जो था वो नाना के घर पे ऐसे निषिद्ध कार्य किया करता था जिन्हें करना मना था, उसे उन्हें करना अच्छा लगता था, इसलिए वो अक्सर किया करता था। और आपका क्वेश्चन बनेगा कि शरद कौन कौन से, नाना के घर में शरद कौन कौन से निषिद्ध कार्य किया करता था। ये सारे कार्य वो नाना के घर में करते थे जिन्हें करना मना था। पहला क्या था? पशु पक्षी पालना, तितली पकड़ना, उपवन यानी बाग बाग लगाना, पेड़ पौधे लगाना, नदी या तालाब में मछलियाँ पकड़ना, नाव लेकर नदी में सैर करना और बाग में फूल चुराना अति प्रिय था। राइट, तो ये वो निषिद्ध कार्य हैं जो नाना के घर पे मना थे, लेकिन शरद इन्हें किया करते थे। और क्यों करते थे? क्योंकि निषिद्ध कार्यों को करने में उन्हें स्वतंत्रता का और जीवन में ताजगी का अनुभव होता था, यानी वो अच्छा महसूस करते थे। अब एक क्वेश्चन और आगे आपका बन रहा है, शरद और उनके पिता मोतीलाल दोनों के स्वभाव में बहुत सारी समानताएं थी। ठीक है, एक छोटा सा क्वेश्चन दो नंबर का और बन रहा है कि शरद के पिता का नाम क्या था? तो उनके पिता का नाम था मोतीलाल और दोनों के स्वभाव में बहुत सारी समानताएं थी। क्या समानताएं थी हम देख लेते हैं।
देखते हैं क्या क्या समानताएं थी। तो ये थी आपकी, दोनों ही साहित्य प्रेमी थे, दोनों सौंदर्य बोधी थे, दोनों प्रकृति प्रेमी थे, दोनों संवेदनशील थे, दोनों कल्पनाशील और यायावर यानी घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। ठीक है, ये उनके पिता शरद और उनके पिता, ये दोनों के स्वभाव में समानताएं थी। दोनों साहित्य के प्रेमी थे, दोनों सौंदर्य बोधी थे, दोनों को प्रकृति से प्रेम था, दोनों संवेदनशील थे और दोनों ही कल्पनाशील या घुमक्कड़ प्रवृत्ति के थे। ठीक है, आगे चलेंगे। कभी कभी शरद को बिना कुछ बताए गायब हो जाता। कभी कभी शरद किसी को बिना कुछ बताए गायब हो जाता और पूछने पर बताता कि तपोवन गया था। ये भी एक क्वेश्चन बन रहा है कि शरद कहाँ गायब हो जाता था या वो कहाँ बताता था, कहाँ गया था? तपोवन। वस्तुतः तपोवन लताओं से घिरा गंगा नदी के तट पर एक स्थान जहाँ शरद सौंदर्य उपासना करता था। ये एक क्वेश्चन बनता है कि शरद बिना बताए कहाँ गायब हो जाता था, तो शरद बिना बताए तपोवन जाता था और तपोवन क्या था? लताओं से घिरा हुआ गंगा नदी के तट पर एक स्थान था। अब एक घटना शरद के जीवन की यहाँ पे आ रही है जो इम्पोर्टेंट घटना है। अघोरनाथ अधिकारी के साथ गंगा घाट पर जाते हुए शरद ने जब अपने अंधे पति की मृत्यु पर एक गरीब स्त्री के रुदन का करुण स्वर सुना तो शरद ने देखा कि दुखी लोग अमीर आदमियों की तरह दिखावे के लिए ज़ोर ज़ोर से नहीं रोते, उनका स्वर तो प्राणों तक को भेज जाता है। ये सचमुच का रोना है। ठीक है, छोटे से बालक के मुख से रुदन की अति सूक्ष्म व्याख्या सुनकर अघोरनाथ के एक मित्र ने भविष्यवाणी की थी कि जो बालक अभी से रुदन के विभिन्न रूपों को पहचानता है वह भविष्य में अपना नाम ऊंचा करेगा। तो ये कहानी है उनके जीवन की और इसमें एक क्वेश्चन भी बन रहा है कि अघोरनाथ के मित्र ने ये भविष्यवाणी क्यों की कि शरद भविष्य में नाम ऊंचा करेगा, क्योंकि उन्होंने ये भविष्यवाणी, तो मैं जल्दी से आपको शॉर्ट में समझा देती हूँ कि एक बार शरद जो है वो अघोरनाथ अधिकारी के साथ गंगा घाट पर जा रहे थे, तो वहाँ पे कोई गरीब स्त्री थी जिसके पति की मृत्यु हो गई थी और उसका पति जो था वो अंधा था। ठीक है, तो वो उनकी उसकी मृत्यु पर वो बेचारी ऐसे बहुत ही घुट घुट कर और शांत मन से बहुत ही दुखी स्वर से धीरे धीरे रो रही थी। तो शरद ने कहा था कि ये रोना असली रोना है, ये कम से कम अमीर आदमियों की तरह जैसे वो दिखावा करके ज़ोर ज़ोर से रोते हैं, कम से कम ये स्त्री ऐसे नहीं रो रही है, ये ये असली रोना है, ये सचमुच दुखी मन से रो रही है, ये दिखावा नहीं कर रही है। तो जब अघोरनाथ का जो मित्र था उसने जब ऐसी व्याख्या सुनी शरद के मुंह से, तो उसको लगा कि एक छोटा सा बच्चा रोने को कितनी अच्छी तरह से पहचान रहा है, तो ये ज़रूर भविष्य में आगे चलकर बहुत बड़ा बनेगा।
आगे देखें, अगली स्लाइड में हमारे पास क्या है। शरद जो है वो एक पुस्तकालय भी जाता था, एक लाइब्रेरी भी जाया करता था और उसने उस लाइब्रेरी का सारा साहित्य पढ़ डाला था। एक और चीज़ जो इम्पोर्टेंट है और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी है कि शरद को किसमें महारत हासिल थी? शरद को लोगों के मन के भाव जानने में महारत हासिल थी, यानी कि वो लोगों को देखकर पहचान लेते थे कि उनके मन में क्या चल रहा है। पर नाना के घर में उसकी प्रतिभा को पहचानने वाला कोई न था। शरद छोटे नाना की पत्नी कुसुम कुमारी को अपना गुरु मानते रहे। ठीक है, ये भी एक क्वेश्चन बनता है कि शरद का गुरु कौन था या शरद किसे अपना गुरु मानते थे। शरद जो है वो अपने छोटे नाना की पत्नी जिनका नाम कुसुम कुमारी था उन्हें अपना गुरु मानते थे। और उन्हें किसमें महारत हासिल थी? लोगों के मन के भाव जानने में। शरद का गुरु कौन था? छोटे नाना की पत्नी कुसुम कुमारी। ठीक है, नाना के परिवार की आर्थिक हालत खराब होने पर शरद के परिवार को देवानंदपुर लौटकर वापस आना पड़ा। यानी कि जो शरद की माताजी जो अपने पिता के घर चली गई थी, शरद के नाना के घर चली गई थी, तो क्या हुआ कि नाना की भी आर्थिक स्थिति बहुत अच्छी नहीं थी, तो मजबूर होकर थोड़े समय के बाद उन लोगों को वापस अपने गांव देवानंदपुर लौटकर आना पड़ा। ठीक है, और एक उनकी शरद की मित्र की, उनके दोस्त की बहन थी धीरू, जिसे बाद में उन्होंने अपनी किताबों में देवदास की पारो, श्रीकांत की राजलक्ष्मी या बड़ी दीदी माधवी के रूप में चित्रित किया। राइट, यानी उनके कोई मित्र रहे होंगे और उनकी कोई बहन रही होंगी धीरू, जिसे बाद में उन्होंने जब अपनी पुस्तकें लिखी, शरद ने जब अपनी पुस्तकें लिखी तो उसमें उन्होंने कभी देवदास की पारो, कभी श्रीकांत की राजलक्ष्मी या कभी बड़ी दीदी माधवी के रूप में उन्हें जगह दी। एक और अगला इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इस स्लाइड में आपके लिए आ रहा है, शरद को कहानी लिखने की प्रेरणा कहाँ से मिली? तो शरद को कहानी लिखने की प्रेरणा अपने पिता की अलमारी में रखी हरिदास की गुप्त बातें और भवानी पाठ जैसी पुस्तकों से मिली थी। शरद को कहानी लिखने की प्रेरणा कहाँ से मिली थी? अपने पिता की अलमारी से। और उनके पिता की अलमारी में क्या था? वहाँ पर कुछ किताबें रखी हुई थी, जैसे हरिदास की गुप्त बातें या भवानी पाठ जैसी कुछ किताबें रखी थी, जिसे देखकर उन्हें लगा कि शरद मैं भी कहानी लिख सकता हूँ। ठीक है, इसी अलमारी में उन्हें पिता द्वारा लिखी अधूरी रचनाएं भी मिली, जिन्हें जिन्होंने शरद के लेखन का मार्ग प्रशस्त किया। शरद ने अपनी रचनाओं में अपने जीवन की कई घटनाओं और पात्रों को सजीव किया। यानी कि शरद ने क्या किया, अपने पिता की अलमारी में उन्हें कुछ ऐसी किताबें तो मिली ही जिससे उन्हें लिखने की प्रेरणा मिली। साथ ही जब उनके पिता लिखा करते थे तो उनके पिता की जो रचनाएं अधूरी रह गई थीं वो भी शरद ने देखी और उन्हें पूरा करने की इच्छा उसके मन में जागी। इसके अलावा जब शरद ने आगे अपने उपन्यास, अपनी किताबें लिखी तो उन्होंने उन किताबों में कहानियों के माध्यम से अपने जीवन की घटनाओं को लिखा, यानी कि नाम किसी और का लिया, कहानी किसी और की ली, लेकिन घटनाएं अपने जीवन की लिखी। अगली स्लाइड पर चलेंगे। शरद में कहानी गढ़कर सुनाने की जन्मजात प्रतिभा थी, राइट। यानी कि शरद जो था वो जन्मजात प्रतिभा, यानी जन्म से ही उनके पास कहानी बनाने और लिखने की प्रतिभा थी। पंद्रह वर्ष की आयु में ही वो इस कला में पारंगत होकर गांव में विख्यात हो गया था। ठीक है, उनका कोई दोस्त था अतुल, जो गांव के मुंशी का पुत्र था। अतुल अतुल अक्सर उन्हें थिएटर के लिए कहानी लिखने के लिए प्रेरित किया करता था और शरद ऐसी कहानियाँ लिखते थे कि अतुल भी चकित रह जाता था। यानी कि कहानी लिखने की जो प्रतिभा थी वो शरद में बचपन से थी और पंद्रह वर्ष की आयु तक आते आते तो वो फेमस हो गया था अपने पूरे गांव में कहानियाँ लिखने के लिए। और अतुल उन्हें प्रेरित किया करता था, अतुल जो कि उनका दोस्त था। अगली स्लाइड। इसके बाद इसमें इस वाली स्लाइड में दोस्तों आपको ये दिया हुआ है कि उन्होंने कौन-कौन से उपन्यास लिखे और इसमें उनके जीवन की घटनाएं थी। मतलब उन्होंने उपन्यास तो किसी और नाम से लिखे लेकिन घटनाएं अपने जीवन की दी। जैसे श्रीकांत उपन्यास लिखा, श्रीकांत का नायक, श्रीकांत उपन्यास का नायक श्रीकांत स्वयं शरद है। यानी कि श्रीकांत उपन्यास में जो उन्होंने कोई कहानी लिखी है उसका जो हीरो है, जो नायक है श्रीकांत, वो स्वयं शरद है। यानी कि शरद ने स्वयं अपनी कहानी लिखी है। काशी कहानी का नायक उनका गुरुपुत्र था जो शरद का घनिष्ठ मित्र था। कोई काशी कहानी लिखी जिसमें उन्होंने अपने दोस्त के बारे में लिखा। ठीक है, इस ऐसे ही विलासी कोई उनकी कहानी रही होगी जिसमें कहीं ना कहीं पात्र सारे लेखक से जुड़े रहे। शुभदा नाम की कहानी में उन्होंने अपने पिता मोतीलाल की छवि को उकेरा। यानी कि उनकी लिखी हर कहानी में उन्होंने कहीं ना कहीं अपने जीवन से जुड़े पात्रों को उसमें शामिल किया है। ठीक है, श्रीकांत और विलासी रचनाओं में सांपों को वश में करने की घटना शरद का अपना अनुभव है। तो ये सब वही उदाहरण हैं जिनमें शरद ने अपनी कहानियों में अपने जीवन की घटनाओं को लिखा है। तो दोस्तों ये था आपका पार्ट आवारा मसीहा शॉर्ट फॉर्म में। मैं आशा करती हूँ दोस्तों कि ये वीडियो जो है वो आपको इस चैप्टर को समझाने में सफल हो पाई होगी, आपको इस चैप्टर की समरी समझ आई होगी।
अगर आपको लगता है कि इस वीडियो ने आपको आपका चैप्टर समझने में हेल्प की है तो आप वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ, साथियों के साथ, क्लासमेट्स के साथ ज़रूर शेयर करें। और साथ ही आपके सारे सब्जेक्ट, आपके जो अलग अलग डिफरेंट सब्जेक्ट्स हैं उनसे जुड़े हुए स्टडी मटेरियल के लिए, चैप्टर्स की एक्सप्लेनेशन के लिए, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आंसर्स के लिए, सीबीएसई से आने वाली अपडेट्स के लिए आप अन्वित शिक्षा को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि सबसे पहले अपडेट्स आप तक पहुंच सकें। Subscribe the channel for more updates. Thank you.